Hello everyone, welcome back to Padhle JEE channel. So आज मैं आप लोगों के सामने एक स्पेशल टॉपिक के बारे में बात करने वाली हूँ। आप लोग स्क्रीन पर देख रहे होंगे, सामने लिखा हुआ है अपना NDA, KVPY and IOQM। हो सकता है बहुत सारे बच्चों ने अभी तक सुना ही ना हो कि IOQM होता क्या है। KVPY के बारे में थोड़ा बहुत सुना होगा एंड NDA के बारे में, तो मैं थोड़ा-थोड़ा सबके बारे में बताने वाली हूँ बिल्कुल ब्रीफ में कि ये एग्जाम्स होते क्या हैं, कौन-कौन दे सकते हैं, इस तरीके की बात है, ठीक है। तो सबसे पहले NDA के बारे में हम बात करते हैं। यस, मैंने ग्राउंड वर्क किया हुआ है, सो हम लोग ज़्यादा टाइम नहीं लेने वाले हैं। Okay, so basically NDA, uh, two stages में होता है, तो अभी NDA 2 होने वाला है। मैं करंट सिचुएशन बता रही हूँ एंड साथ के साथ ये ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स they सकते हैं और जो पेपर है अपना फोर्थ सितंबर को होने वाला है। तो ये पेपर फोर्थ सितंबर को होने वाला है, सिर्फ ट्वेल्थ के बच्चे दे सकते हैं। तो जो इलेवेंथ के बच्चे हैं अभी NDA के बारे में नहीं सोचेंगे, ठीक है। और इसका एज लिमिट जो होता है अपना 16.5 से 19.5, ये एज लिमिट होती है। कोई अपना 20 इयर्स का बच्चा है वो नहीं दे पाएगा, या फिर आप 15.5 या 16 के भी हो तो आप एग्ज़ाम नहीं दे सकते हो। ओके, सो ये ट्वेल्थ क्लास के बच्चों के लिए है। यहाँ पर थोड़ा बहुत मैं बताती हूँ इसका Cut Off के बारे में। तो यहाँ पर Cut Off दो तरीके से जाती है, एक पेपर वाइज जाती है और एक टोटल। पेपर वाइज कैसे कि आपका सिंपल पेपर के हिसाब से निकालते हैं और एक टोटल निकालते हैं अपना, कि अपने पास दो पेपर होते हैं NDA 1 और NDA 2। ओके, तो यहाँ पर पैटर्न कुछ इस तरीके से मूव करता है कि दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक मैथ्स के क्वेश्चन आते हैं और एक जनरल एबिलिटी आता है। तो देख रहे हो मैथ्स पे डिपेंडेंट है ये क्वेश्चन। सो मैथ्स के आते हैं भाई 120 क्वेश्चन, मैथ्स के क्वेश्चन कितने आते हैं 120। वहीं जनरल एबिलिटी में आगे इंग्लिश और जनरल स्टडीज़ से क्वेश्चन आते हैं। सो इंग्लिश अपना आता है 50 क्वेश्चंस का और जनरल स्टडीज़ आता है अपना 100 क्वेश्चंस का। तो यहाँ पर इतने सारे क्वेश्चंस आते हैं और इसका लेवल मैं बताऊँ तो अपना आईआईटी jee main का जो लेवल होता है उसके अकॉर्डिंग ये पेपर आता है। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने आईआईटी jee main की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप ईजीली इस पेपर को दे सकते हो, क्रैक कर पाएंगे। तो NDA का पेपर सिर्फ ट्वेल्थ क्लास के बच्चों के लिए है, तो इलेवेंथ के बच्चे आप इसके बारे में नहीं सोचेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं KVPY। अच्छा, कुछ लोग सोच रहे होंगे NDA की फुल फॉर्म क्या है, national defence academy. KVPY, KVPY के बारे में सबने सुना होता है। इसका फुल फॉर्म होता है किशोर विज्ञान प्रोत्साहन योजना, सॉरी किशोर किशोर वैज्ञानिक प्रोत्साहन योजना। तो यहाँ पर जे ये जो पेपर है प्रेजेंटली जनवरी में होना है 2023 में, ठीक है। ये इलेवेंथ के बच्चे और ट्वेल्थ के बच्चे दोनों ही इस पेपर को दे सकते हैं, इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों ही बच्चे इस पेपर को दे सकते हैं। लेकिन आप लोगों का पेपर जो है अलग-अलग आता है, एक ही पेपर नहीं होता। तो एस ए बोलते हैं जो इलेवेंथ क्लास के बच्चों के लिए होता है और एस एक्स बोलते हैं जो ट्वेल्थ क्लास के बच्चों का होता है। तो एस ए और एस एक्स के बारे में अलग-अलग बात करेंगे, ठीक है। ये इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों क्लास के बच्चे दे सकते हैं।
यहाँ पर जो Cut Off है अपना 50 से 52% के बीच में जाता है आउट ऑफ 100 मार्क्स। तो मतलब ऐसा है कि आधा पेपर आप सही करके आ जाते हैं तो आप क्वालिफाई हो जाते हो KVPY। इसके बाद अपना इंटरव्यू होता है, ऐसा नहीं कि सिर्फ एग्जाम क्वालिफाई किया तो डन। इसके बाद अपना इंटरव्यू होता है, क्योंकि इसके बाद हम जब KVPY आप क्वालिफाइड होते हो तो आपको स्कॉलरशिप मिलती है। अब मैं थोड़ा सा पैटर्न डिस्कस करती हूँ एस ए और एस एक्स को लेकर के। ऐसे कौन सा पेपर है जो इलेवेंथ क्लास के बच्चे देंगे और एस एक्स कौन सा पेपर है जो अपना ट्वेल्थ क्लास के बच्चे देंगे। तो बेसिकली ऐसे में हम डिस्कस करें तो देखो जो फिजिक्स और केमिस्ट्री है वो अपना एडवांस लेवल का हम मान सकते हैं, एडवांस लेवल का कि मतलब डिफ़िकल्ट आता है, यस। लेकिन जो मैथ है अपना वो सुपर डिफ़िकल्ट आता है। एडवांस प्लस ओलंपियाड, ओलंपियाड के बारे में सबने सुन रखा होता है, ओलंपियाड्स है ना, वो अलग अलग अपने सब्जेक्ट्स का अलग अलग ओलंपियाड्स होते हैं। तो ये जो मैथमेटिक्स है वो एडवांस प्लस ओलंपियाड लेवल का होता है, लेकिन फिजिक्स केमिस्ट्री आपके सिंपल एडवांस और मेंस के एक आध क्वेश्चन आ सकते हैं, पर एडवांस लेवल का ही होता है। ये एस ए का पैटर्न है। सिमिलरली हम एस एक्स के पास जाते हैं तो यहाँ पर वही है कि अपना जो फिजिक्स केमिस्ट्री है वो एडवांस लेवल के सिमिलर है। तो मतलब आपकी प्रिपरेशन सिर्फ jee main के लेवल की है, तो आप इन एग्जाम्स को दोगे तो थोड़ा सा आपको डिमोटिवेशन फील होगी, क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चंस का लेवल काफ़ी अच्छा आता है। ठीक है, बोला है एडवांस लेवल का तो अच्छा ही है। साथ ही साथ मैथ्स के लिए आप आराम से देखो कि यहाँ पर मैथ्स जो अपना ओलंपियाड लेवल का जा रहा है। सो, बहुत अच्छी प्रिपरेशन है तो हम KVPY को फोड़ सकते हैं। ठीक है, एंड लास्ट हम लोग डिस्कस करेंगे IOQM के बारे में। किसके बारे में? IOQM। इसका फुल फॉर्म क्या है? इंडियन ओलंपियाड क्वालिफाइड मैथमेटिक्स। तो बेसिकली पहले हमारे पास PRMO होता था, फिर RMO होता था, फिर INMO, फिर IMO, ये स्टेजेस होती थी। लेकिन अभी PRMO RMO हटा करके एक ही स्टेज कर दिया है और ये 2020 में ही स्टार्ट हुआ है अभी। उससे पहले आपके PRMO होता था, फिर PRMO qualified हो तो RMO, और उसके बाद आप INMO तक पहुंचते थे जो नेशनल लेवल पर है और ये इंटरनेशनल लेवल पर है। तो अभी आपको पहले IOQM qualify करना है। तो IOQM के बारे में हम लोग जानते हैं, ये सिर्फ मैथमेटिक्स का है, तो आप ये नहीं पूछेंगे कि केमिस्ट्री और फिजिक्स के बारे में क्या, ये सिर्फ मैथमेटिक्स का ओलंपियाड है। तो यहाँ पर Cut Off के बारे में बात करें, बहुत कम जाती है। अच्छा, सबसे पहली बात, ये ऐसा पेपर है जो एट्थ क्लास से लेकर के ट्वेल्थ क्लास के बच्चे देते हैं। सोचो, एट्थ क्लास से लेकर के ट्वेल्थ क्लास के बच्चे देते हैं। हाँ, एट्थ से इलेवेंथ का Cut Off जो हम माने ये 35 से 38% तक जाता है, बट ट्वेल्थ का Cut Off जो है 50% के अकॉर्डिंग जाता है, मतलब 50% के आसपास। ये स्टेट वाइज भी थोड़ा डिफर करता है क्योंकि पेपर उनका अपना अपना अलग होता है। तो कभी-कभी ये भी देखा गया यहाँ पर कि इनका मिनिमम मतलब Cut Off जो है 5 मार्क्स तक भी गया है।
सोचो पाँच नंबर, और यहाँ पर Cut Off जो अपना सेवन मार्क्स तक भी गया है। तो ये स्टेट वाइज डिफर करता है, हर स्टेट का अपना अलग अलग Cut Off निकलता है। अभी जो पेपर है वो थर्टी अक्टूबर को होने वाला है, ठीक। और यहाँ पर मैं थोड़ा डिस्कस करूँ इसके मार्क्स का। ये तीन घंटे का अपना पेपर होता है, थ्री आवर्स का। थ्री आवर्स के पेपर में हंड्रेड मार्क्स के जो पेपर आता है उसके अंदर किस तरीके से क्वेश्चंस होते हैं, दस क्वेश्चन होते हैं दो नंबर के, बारह क्वेश्चन होते हैं पाँच नंबर के, और दो क्वेश्चन होते हैं दस नंबर के, टू फाइव टेन के इस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं। और सारे क्वेश्चन जो है अपने इंटीजर टाइप आते हैं, तो उनको आप ज़ीरो ज़ीरो से लेकर के नाइन्टी नाइन तक का उनका आंसर आता है। तो ये भी बढ़िया है कि पता है कि नाइन्टी नाइन से ऊपर निकाला है मतलब गलत आंसर आया है। और बढ़िया बात क्या है कि यहाँ पर कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। तो ऐसा नहीं है कि बहुत सिंपल है इसीलिए नो नेगेटिव मार्किंग। ये क्वेश्चन कुछ ज़्यादा ही डिफिकल्ट होते हैं ओलंपियाड लेवल का। So this is like super super difficult. ये एडवांस है, थोड़ा डिफरेंट है, क्योंकि एट्थ से इलेवेंथ क्लास के बच्चों का अलग पेपर है, इनका अलग पेपर है। तो एट्थ क्लास का बच्चा भी दे रहा है और इलेवेंथ क्लास का बच्चा भी दे रहा है, तो ऐसा नहीं है कि एडवांस का पेपर आ रहा है। बेसिकली ज्योमेट्री बेस्ड है, जिस तरीके के आपने नाइन्थ टेंथ में जो आप पढ़ते हो ज्योमेट्री, उससे रिलेटेड अपने क्वेश्चंस आते हैं। तो yes it is super difficult. तो आप एक बार ये IOQM क्वालिफाई करते हो, then you are eligible to give this INMO। आप इस पेपर को क्वालिफाई करते हैं तो आप बाहर जाएंगे, बेसिकली IMO paper आप देंगे। और इधर IMO में बहुत स्पेशल चीज़ें होती है, कैंप लगते हैं, मतलब काफ़ी ट्रेंड आपको किया जाता है आ, अपना इंडियन गवर्नमेंट की साइड से। So this is all about small brief about the KVPY, NDA and your IOQM। So इस तरीके की जानकारी के लिए बिल्कुल जुड़े रहिए Padhle JEE चैनल से।